प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
दुनिया गुनाहों में डूब रही थी, सादिक गुमराह हो रहे थे। दुनिया गुनाहों में डूब रही थी, सादिक गुमराह हो रहे थे। छोड़ा आसमान बना इंसान, मिली नजात इस दुनिया को। छोड़ा आसमान बना इंसान, मिली नजात इस दुनिया को।
आज का संदेश परमेश्वर के दास एन रघु सूरत से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
शुभ संदेश को सुनने वाले हमारे प्यारे भाइयों बहनों, आज सुबह प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सबको प्रेमी सलाम। हम पिछले दिनों में पहला यूहन्ना दूसरा अध्याय और उसके पहले से लेकर छठवां कलम तक मनन करते और हम कुछ आत्मिक सच्चाइयों को देखा। और आज हम दूसरा अध्याय के सातवीं कलम से लेकर ग्यारहवीं पद तक हम पढ़ के प्रभु का वचन से सुनेंगे। हे प्रिय प्रियो, मैं तुम्हें कोई नया आज्ञा नहीं लिखता, पर वही पुरानी आज्ञा जो आरंभ से तुम्हें मिली है। ये पुरानी आज्ञा वह वचन है जिसे तुमने सुना है, फिर भी मैं तुम्हें नई आज्ञा लिखता हूँ और यह उसमें और तुम में सच्ची ठहरती है, क्योंकि अंधकार मिटता जाता है और सत्य की ज्योति अब चमकने लगी है। जो कोई यह कहते हैं कि मैं ज्योति में हूँ और अपने भाई से वैर रखता है, वह अब तक अंधकार ही में है। जो कोई अपने भाई से प्रेम रखता है वह ज्योति में रहता है और ठोकर नहीं खा सकता। पर जो कोई अपने भाई से वैर रखता है वह अंधकार में है और अंधकार में चलता है और नहीं जानता कि कहाँ जाता है, क्योंकि अंधकार ने उसकी आंखें अंधी कर दी है।
प्रभु इन पढ़े हुए वचन के ऊपर बहुतायत आशीष दे। प्यारो, हमने पिछले दिनों में देखा यो परमेश्वर को प्रेम करते हैं और उसमें सही में मसीह वास करते हैं और परमेश्वर को प्रेम करता है और उसकी आज्ञा को मानते हैं। उसका कारण वो जानते हैं परमेश्वर उससे प्रेम किया है। मसीह का प्रेम से मसीह का उस आज्ञा को पालन करने की तात्पर्य और पूरा करने की तात्पर्य और उसके समान चलने के लिए वो चाहते हैं। कारण वो जानते हैं मसीह उन पर प्रेम किया है और उसका प्रेम के कारण उनकी आज्ञा को मानने के लिए वो बहुत इच्छा रखते हैं। और यहाँ हम एक दूसरी बात, एक विश्वासी के जीवन में एक दूसरा विश्वासी को प्रेम करने का और उसके साथ मेल मिलाप में जीने का एक और कारण है। उनके जीवन में जो अंधकार थे, उनके जीवन में जो पाप थे और मसीह में आने के द्वारा उस अंधकार मिट गया है, अंधकार दूर हो गया। अभी किसी प्रकार का अंधकार उसके जीवन में नहीं है। और जब वो जीवन की ज्योति पाया, सच्चे परमेश्वर जो ज्योति है उस पर विश्वास करके उसके जीवन में भी उस ज्योतिर्मय स्वभाव पाने के लिए एक तक मिल गया है। अभी मसीह के उस ज्योति एक विश्वासी के जीवन में उसका प्रेरणा, उसका प्रतिफलन हमको देखने को मिलते हैं और इसके वजह से वो भी अपने भाई को प्रेम करने लगा। अगर कोई कहते हैं मैं मसीह में हूँ और मसीह जो ज्योति है उसके जीवन के ज्योति पाकर वो जीवन की चाल चलन चलते हैं और अपने भाई को प्रेम नहीं करता है तो वो झूठे हैं। सच में वो मसीह की ज्योति नहीं पाए हैं। अगर वो सच्चा ज्योति को पाया, अपने जीवन की अंधकार, अपने जीवन की पाप मसीह में मिलने के द्वारा मिट गया तो अपने भाई को प्रेम करेंगे। तो प्यारो, हम जब अपने भाइयों को प्यार करते हैं, प्रेम करते हैं, ये भी मसीह से पाया हुआ उस प्रेम के प्रतिफलन है, उसकी परिणाम है। और जब हम मसीह हमको प्रेम किया, वो प्रेम हम दूसरे को भी दिखाते हैं, हमारे भाई को भी हम दिखाते हैं, हमारे साथ मसीह के साथ चलने वाले और हमारे विश्वासियों को हम प्रेम करने का कारण हम जो पाया उस सच्चे ज्योति यीशु मसीह के स्वभाव के अनुसार है। कारण जब हम पापी थे, जब हम अंधकार में जीवन जीते थे, हमारी स्वभाव बहुत बुरी हालत में था, तब मसीह ने हमारी ओर प्रेम किया, हमको अपने पास बुला गया और हमारे पापों को धोया और हमारे स्वभाव उसके स्वभाव में मिलने के लिए वो अपना जीवन दिया, अपना रक्त बहा के हमारे अशुद्धि को हम शुद्ध, वो शुद्ध करके, पवित्र करके, धार्मिकता ठहरा के हमको उसके करीब रखा, उस संगति में हमको बुलाया। तो हम भी अपने भाइयों में जो मसीह में है उनको प्रेम करके ये ज्योति को हम दिखाना है। अगर हम नहीं दिखाया तो इसका अर्थ ये है हम मसीह का नहीं है, मसीह हमारे में नहीं है। और फिर हम यहाँ पढ़ते हैं, जो भाई मसीह में अपने भाई को प्रेम नहीं करते हैं वो अंधकार में चलते हैं और वो ठोकर खाएँगे, वो गिरेंगे और आने वाले समय में उसके जीवन में बहुत बुरी परिणाम हो जाएँगे। इसलिए प्यारो, जो लोग मसीह में हैं वो अंधकार में कभी नहीं चलता, अपने भाइयों के साथ चलते हैं, भाइयों को प्रेम करते हैं, भाइयों को अपने शरीर के अवयव के तुल्य प्रेम करके उसके साथ मिलकर चलते हैं। इतना भी नहीं है, और आने वाले समय में किसी प्रकार का ठोकर खाने का कारण उसके जीवन में नहीं है, क्योंकि वो जीवन की ज्योति पाया और जीवन के ज्योति में चलते हैं। प्यारो, आज सुबह हम मसीह में जीने वाले, मसीह में चलने वाले, हमारे में दो प्रकार का स्वभाव यहाँ हम दिखाई देते हैं। एक है हम परमेश्वर को प्रेम करके उसका वचन को मानते हैं। पहला यूहन्ना दूसरा अध्याय पहले से लेकर छः तक और सातवीं कलम से ग्यारह कलम तक हम ये देख सकते हैं, यही प्यार अपने भाइयों को भी हम दिखाएगा। और इसलिए हम अपने भाइयों को प्रेम करके उसके साथ मिलकर इस धरती में जीवन हम जिएंगे। और प्यारो, अगर हमारे जीवन में उस प्रकार का एक स्वभाव नहीं दिखाई देता तो हम अपने आप को जांच कर देखना सचमुच में मसीह का रोशनी, मसीह का उजाला, मसीह का प्रकाश मेरे जीवन में सचमुच में कार्य करता है कि नहीं। प्यारो, प्रभु आने वाले समय में हम सबको सहायता करे ताकि वो चला इस धरती के ऊपर अपने और प्रेम करके, हमारे ओर प्रेम करके, हम पापियों के ऊपर करुणा दिखा के, वो करुणा हम अपने भाइयों को दिखाकर इस धरातल पर जीने के लिए प्रभु हम सबको सहायता करे। प्रभु इन वचनों के द्वारा हमें हमारे ओर आशीष दे। जय मसीह की।